नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक और दुर्लभ चमत्कारी जड़ी बूटी के बारे में। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं, दोस्तों इसका नाम है अग्निशिखा। दोस्तों, अग्निशिखा या बिसल्या इसको कहते हैं। और दोस्तों, इसके बहुत सारे गुण हैं जो प्राचीन ग्रंथों ने भी गाया है इसके गुणों को। दोस्तों, जब कहा जाता है कि जब लक्ष्मण को शक्ति लगी थी तो बिसल्या यही जड़ी बूटी लेकर गए थे, जो उनके शरीर में जो विष प्रवाहित था उस तीर के कारण इसको इसी से निकाला था। दोस्तों, ये देखिए इस तरह इसकी पत्तियां होती हैं। ये ये बिसल्या यानी कि अग्निशिखा की पत्तियां हैं। दोस्तों, ये सभी प्रकार की विषों को दूर करने में रामबाण है, इसलिए इसको बिसल्या बोलते हैं। अग्निशिखा दोस्तों इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसके आप फूलों को देखेंगे तो मैं तोड़ के दिखा दूं, दूर से अगर देखेंगे तो इस तरीके का लगता है जैसे मानो जंगल में आग लगी हो, आग की जो लपटें होती हैं ठीक उसी तरीक़ा से इसके फूल होते हैं। देखिएगा ये ये दोस्तों जंगल में पाई जाती है और ये बहुत ही चमत्कारी जड़ी बूटी है। दोस्तों, ये चोट, मोच, दर्द और सूजन को दूर करने के लिए रामबाण मानी गई है। कैसे प्रयोग करेंगे दोस्तों मैं बताऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और दोस्तों चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। दोस्तों ये देखिए इस तरह ये होता है अग्निशिखा। दोस्तों अभी ये जो आसपास आप देख रहे हैं यहाँ पर अभी इनकी फलियाँ लगेंगी और फलियाँ में भिंडी जैसे बीज निकलते हैं, ये गिर जाती हैं, फट जाते हैं, तो वहाँ पर भी अग्निशिखा के पौधे हो जाते हैं। और दोस्तों देखिए दो दो तरह के इसमें फूल खिलते हैं। एक तो दोस्तों ये लाल लाल कलर के और ये थोड़ी लाल और पीले, ये अग्निशिखा जिनकी बिसल्या के फूल हैं। अब दोस्तों मैं इसके कुछ फ़ायदे के बारे में बात कर लेता हूँ। दोस्तों जिनको बरसों पुराना घुटने का दर्द हो ना जाता हो और आप इलाज करा करा के थक गए हैं, तब आप इस अग्निशिखा, इस बिसल्या का प्रयोग करके लाभ पा सकते हैं। कैसे प्रयोग करेंगे मैं बारीक बारीक से बताने वाला हूँ। दोस्तों आपको लेना है अग्निशिखा की जड़ें लेनी है आपको सौ ग्राम। ये जो आप देख रहे हैं इसके नीचे खुदाई करेंगे तो जड़ें निकलती हैं। अग्निशिखा की जड़ों को लेना है सौ ग्राम और लेना है जंगली अंगूर, जंगली अंगूर को लेना है आपको सौ ग्राम। और दोस्तों आपको लेना है कमर तोड़ बूटी। बस ये तीन औषधियाँ ले लें, सौ सौ ग्राम ले लें सभी को। और दोस्तों ढाई सौ ग्राम तेल में कूट करके डाल दें और पकाएं। सरसों का तेल ले लें और खूब पकाएं, खूब पकाएं, इतना पकाएं कि पकते पकते ये सभी औषधियाँ काली पड़ जाएं। ढाई सौ ग्राम तेल कम से कम सौ ग्राम बचे और फिर आप छान करके शीशी में भर लें। बस दोस्तों जिनको घुटनों का दर्द हो, जिनको कमर दर्द हो, जिसको चोट मोच सूजन हो, बाएं हो, गठिया रोग हो, यहाँ तक कि दोस्तों मांसपेशियों में तनाव और खिंचाव हो, साइटिका हो, या फिर दोस्तों आपको कहीं पर भी कुछ भी हो गया है, तब आप इसको लगा दें। लगाने से सूजन बिखर जाती है, मांस की जो गांठ हो गई है खून की वो बिखर जाती है और चोट मोच दर्द सूजन गायब हो जाता है। दोस्तों लकवा में भी बड़ा ही रामबाण काम करता है। लकवा अगर किसी को लकवा मार गया है और लकवा में आप इसका तेल बना के लगाते हैं तो बड़ा ही लाभकारी होता है। लकवा में तेल बनाने के लिए दोस्तों आपको लेना है अकरकरा और लेना है कलिहारी की जड़, साथ में लेना है आपको दोस्तों आग यानी कि मदार की जड़, और इसको लेकर के हल्दी डाल करके तेल बना लें। और फिर दोस्तों अगर लगाते हैं उस अंग पर जो लकवाग्रस्त हो गया है, जो दुबला पतला हो गया अंग, जो आपका धड़ काम नहीं करता, तो पक्षाघात और लकवा में ये विशेष काम करता है। तो दोस्तों समस्त प्रकार के चोट मोच दर्द और सूजन में, लकवा में और गठिया रोग में, जोड़ों तथा कमर के दर्द में, साइटिका में ये विशेष काम करती है। दोस्तों ये देखिएगा, ये है वो चमत्कारी जड़ी बूटी जिसका आपको बता रहा हूँ अग्निशिखा। अब दोस्तों मैं बता दूं, ये आपके शरीर में कैसा भी घाव हो गया है तो घावों को भर देती है, और आपके शरीर में अगर कील या लोहे का कुछ भी कण अगर चला गया है तो थोड़ा सा बाहर उसको रास्ता बना दें और इसकी जड़ को पीस करके लगा दें तो विशेष लाभ होता है। दोस्तों दांत खाज खुजली चर्म रोगों पर अगर जड़ भी ना मिले या कुछ ही आपको गठिया रोग बात चोट में दर्द जड़ अगर ना मिले तो इसका पंचांग भी बराबर काम करता है। पंचांग को भी आप तेल बना करके प्रयोग कर सकते हैं या फिर दोस्तों पंचांग को भी आप पीस करके लगा सकते हैं। दोस्तों बर ततैया बिच्छू और सर्प जैसी जहर को भी दूर करता है। दोस्तों छोटी जानकारी कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो लाइक जरूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ और जानकारी के साथ। नमस्कार।